Hello friends, my Pacific wall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको माँ मंगला गौरी के व्रत की कथा सुनाऊंगी। फ्रेंड्स, माँ मंगला गौरी का व्रत सावन मास के मंगलवार को किया जाता है। ये व्रत दो तरह से किया जाता है। कुछ लोग सावन के मंगलवार माँ मंगला गौरी का व्रत करते हैं, उसके बाद पांच साल तक हर सावन में मंगलवार को व्रत करते हैं और पांचवें साल उद्यापन कर देते हैं। और जो दूसरा तरीका है उसमें सावन के पहले मंगलवार से माँ मंगला गौरी का व्रत करना शुरू करते हैं, उसके बाद हर मंगलवार पूरे साल तक माँ मंगला गौरी का व्रत करते हैं और अगले साल जब सावन मास आता है तब मंगलवार को व्रत करके इसका उद्यापन करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से माँ मंगला गौरी का व्रत दो तरह से किया जाता है। कंवारी लड़कियां अच्छा वर पाने के लिए माँ मंगला गौरी का व्रत करती हैं और शादीशुदा औरतें अपने अखंड सौभाग्य और संतान की प्राप्ति के लिए व्रत करती हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको माँ मंगला गौरी की बहुत ही प्राचीन और पुरानी कहानी सुनाऊंगी। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। पुष्पा नगर का एक छोटा सा गांव था। गांव में एक साहूकार और उसकी पत्नी रहते थे। साहूकार के पास धन वैभव की कोई कमी नहीं थी। उसका व्यापार बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन साहूकार की कोई औलाद नहीं थी। अब उसकी कोई संतान नहीं थी, तो इस दुख से साहूकार और साहूकार की पत्नी बहुत दुखी थे और कोई भी सुख उनको अच्छा नहीं लगता था। एक बार एक साधु महात्मा साहूकार के घर आए। साधु महात्मा का साहूकार ने बहुत आदर सत्कार किया, बहुत सम्मान किया, लेकिन साहूकार कुछ उदास उदास सा लगा। साधु महात्मा के पूछने पर साहूकार ने बताया कि मेरी कोई संतान नहीं है और संतान के अभाव में मुझे कोई भी चीज अच्छी नहीं लगती है, कोई सुख अच्छा नहीं लगता है। तब साधु महात्मा ने बताया, अगर तुम्हारी पत्नी माँ मंगला गौरी का विधिवत व्रत करेगी तो माँ गौरा की कृपा से तुम्हें संतान की प्राप्ति होगी। साधु महात्मा के चले जाने के बाद उनके कहे अनुसार साहूकार की पत्नी ने माँ मंगला गौरी के व्रत करना शुरू कर दिया। व्रत करते करते बहुत समय बीत गया। एक दिन साहूकार को सपने में माँ मंगला गौरी दिखाई दी। माँ मंगला गौरी ने साहूकार को कहा कि एक आम का पेड़ है जिसके नीचे गणेश जी की मूर्ति स्थापित की हुई है, उस पेड़ के फल लाकर अपनी पत्नी को खिलाओ, आप तुम्हारे तुम्हें संतान की प्राप्ति होगी। साहूकार ने सुबह उठकर पेड़ को खोजना शुरू कर दिया। कई दिन तक पेड़ खोजते रहे। अंत में उन्हें वह पेड़ मिल गया जिसके नीचे गणेश जी की मूर्ति स्थापित थी। पेड़ पर आम बहुत ऊंचे लगे हुए थे। साहूकार ने पेड़ पर पत्थर मारना शुरू कर दिया ताकि उसको कोई आम मिल जाए।
साहूकार जब पेड़ पर पत्थर मार रहा था तो पेड़ से आम तो नीचे गिर गया, साहूकार को पेड़ का आम तो मिल गया, लेकिन एक पत्थर गणेश जी को जा लगा, जिससे गणेश जी बहुत ही क्रोधित हो गए। और तभी वहां पर आकाशवाणी हुई कि हे साहूकार, तुमने स्वार्थवश होकर मुझे पत्थर मारा है, माँ गौरा की कृपा से तुम्हें संतान की प्राप्ति तो हो जाएगी, लेकिन 21 वर्ष के बाद तुम्हारी संतान की मृत्यु हो जाएगी। जैसे तुमने मुझे चोट पहुंचाई है वैसे ही तुम्हें भी चोट लगेगी। साहूकार बहुत दुखी हुआ, लेकिन उसने आम लाकर अपनी पत्नी को दे दिया और पत्नी को आम खाने के लिए कहा, लेकिन गणेश जी को चोट लगने वाली बात अपनी पत्नी को नहीं बताई। माँ गौरा की कृपा से 9 महीने बाद उन्हें एक बहुत ही सुंदर पुत्र रतन की प्राप्ति हुई। समय बीतता गया, लड़का भी बढ़ता चला गया। जब उनका पुत्र 20 वर्ष का हो गया तो एक दिन साहूकार ने कहा कि मैं अपने पुत्र को अपने साथ व्यापार के लिए लेके जाऊंगा। दोनों पिता पुत्र व्यापार के लिए चले गए। जब वो वापस रास्ते में आ रहे थे तो एक पेड़ के नीचे बैठकर, तालाब के किनारे एक पेड़ था, पेड़ के नीचे बैठकर दोनों खाना खाने लगे। तभी उस तालाब के किनारे दो लड़कियां कपड़े धो रही थी और बातें कर रही थी। एक का नाम कमला था और एक का नाम बिमला था। कमला ने कहा कि बहन, मैं तो मंगला गौरी मैया के व्रत करती हूँ, इसके प्रभाव से मुझे मनचाहा वर मिलेगा, बहुत अच्छा घर मिलेगा और वर मिलेगा। तुम भी माँ मंगला गौरी के व्रत करो, तुम्हें भी तुम्हारा मनचाहा वर मिलेगा। उन दोनों की बातें साहूकार सुन रहा था। साहूकार ने सोचा कि अगर मैं अपने पुत्र का विवाह कमला से करा दूं तो क्योंकि ये माँ मंगला गौरी का व्रत करती है तो इसे सौभाग्य प्राप्त हो जाएगा और मेरे बेटे की मृत्यु नहीं होगी। यह सोचकर साहूकार कमला के पीछे पीछे चल दिया और उसके घर तक चला गया। घर जाने के बाद साहूकार ने कमला के पिता से अपने बेटे के और कमला के विवाह के विषय में बात की। कमला के पिता विवाह के लिए राजी हो गए। शुभ मुहूर्त देखकर दोनों का विवाह कर दिया। कमला अपनी ससुराल आ गई, लेकिन ससुराल आने के बाद भी कमला माँ मंगला गौरी के विधिवत व्रत करती रही। घर में चारों तरफ खुशहाली थी, बहुत अच्छा वातावरण था, सभी खुश थे। एक दिन कमला को रात को माँ गौरा दिखाई दी। गौरी मैया ने रात को कमला को सपने में कहा कि पुत्री, अगले मंगलवार को एक सांप के डसने से तुम्हारे पति की मृत्यु हो जाएगी, लेकिन तुम डरो नहीं, क्योंकि तुम मेरे व्रत करती हो, मेरी विशेष कृपा तुम पर रहेगी। तुम जब सांप आए तो उसके सामने एक कटोरे में दूध रख देना और साइड में ही, उसके कटोरे के साइड में ही एक मिट्टी का कोरा घड़ा रख देना। जैसे ही सांप घड़े में बैठेगा तुम घड़े को बंद कर देना और जंगल में छोड़ आना। कमला सुबह उठी, उसने उठकर किसी को कुछ नहीं बताया। जब मंगलवार आया तो सांप आ गया। कमला ने सांप को दूध दिया, सांप के सामने कटोरे में दूध रख दिया, साइड में ही एक कोरा घड़ा रख दिया। जैसे ही सांप दूध पीकर घड़े के अंदर गया, कमला ने घड़े का मुंह बांध दिया और उसको जंगल में छोड़ आई। आने के बाद कमला ने सभी को ये बात बताई। साहूकार बहुत खुश हुआ क्योंकि साहूकार को पता था कि सांप के काटने से उसके पुत्र की मृत्यु होने वाली है। साहूकार बहुत खुश हुआ। पूरे नगर में ढिंडोरा पिटवाया गया कि सभी लोग, सभी औरतें माँ मंगला गौरी का व्रत अवश्य करें। माँ मंगला गौरी का व्रत करने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है तथा संतान की प्राप्ति होती है। सारे नगर की औरतें कमला के पास आकर माँ मंगला गौरी के व्रत की विधि पूछने लगी। इसके बाद कमला ने बहुत ही धूमधाम से, बहुत ही भव्य तरीके से माँ मंगला गौरी के व्रत का उद्यापन किया। हे माँ मंगला गौरी, जैसे तुमने कमला के सुहाग की रक्षा की, वैसे ही इस कहानी को कहते सुनते हुकारा भरते सभी के सुहाग की रक्षा करना, सभी को अखंड सुहाग देना और सभी पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना। इसके बाद हम लोग एक गणेश जी की कथा सुनेंगे और इस तरह से हमारी माँ मंगला गौरी की व्रत कथा पूर्ण हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको माँ मंगला गौरा की ये पौराणिक व्रत कथा पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल my Pacific wall को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जय माँ मंगला गौरी।